बहुत ही ज़्यादा सस्ती है बहुत ही ज़्यादा सस्ती इससे ज़्यादा सस्ती कलच प्लेट है तो आपको यह लगा लोकल भी नहीं मिलेगे आप लोकल कलच प्लेट भी लोगे ना हेलो दोस्तो मेरा नाम है जे सागर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल एरवी अन्वाक्सिंग तो भाई एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है आप लोगों का आज हमारे पास होंडा के दो जैनून डब्बे हैं जिनके अंदर 200 कलच प्लेट है और अलग यह चाहिए पांच ये है ये 10 कलच प्लेट हमारे पास FCC है जो हमें बैशल भेजनी है एक हमारे सब्सक्राइबर है जिनने FCC की कलउट चाहिए थी और जो हां से वह है वहाँ पूर्ण नहीं मिले बैसिकली बहुरास्ट बहजनी है मैं तो वहाँ पूरे कोरियर कर दे तो हमन अब यह Honda की जैनून कलच प्लेटे हैं, अभी एक नई गाड़ी आई है हमारी, Honda की एक नई गाड़ी रिली लॉंच वी है, और मतला उसे बहुत टाइम हो गया आए हुए, तो वीडो के अंदर बताएंगे बाकी, बाकी Honda के अंदर जैनून कलच प्लेटे हैं, यह 200 पीस हैं, 100 इसके अंदर है, 100 इसके अंदर है, टोटल दो सो पीस कलच प्लेटे लिए हैं और यह कलच प्लेट ना इतनी सस्ती है, इतनी सस्ती है, अभी तक की Honda की सबसा सस्ती कलच प्लेट है यही है, तो अपना में रीजन जो है न वीडो को बनाने का वो यही है कि अगर Honda जैनून इसके अंदर जो कलच प्लेट निकलेगी उसकी क्वालिटी में आपको जमीन आस्मान का अंतर मिलेगा, जमीन आस्मान इन रसाइंस की इतना जादा भी नहीं मिलेगा कि यह बिल्कुल लोकल हो जाएगी और यह बिल्कुल जैनून हो जाएगी, लेकिन डिफरेंस जरूर मि अच्छा इसके अंदर देखते हैं क्या पता इसके अंदर भी एफसी सी निकले जहां तक मुझे लगता है भई होंडा को या हीरो को या मोश्टली जितनी भी कंपनी हैं सब को एफसी सी दे रहा है कलच प्लेट तो यह भी एफसी सी निकलेगी तो वटावट से इसे बॉक्स को साइड करते हैं ये भाई एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस कलच प्लेटे यहां पर यानि कि यह हो गए हमारा दस और एक में भी मुझे लगता एक में दस पीस है दस बॉक्स तो टोटल हो गए सो और सो इसे इसमें से भी खोली लेते हैं इसे भी कि यहां अक्यों है कि यह अगयी हमर पास सौ करे इसского में इस पेटी को भी साइड करते हैं पीटी का काम खत्म तो हमने सारी हैं बहार निकाल लिये अब हम ना करीब दो बेकैत लिंगे दू या सब के सामने स्थीट तरह के इस तरीके से स्टेपलर हो रखी है यह भी है इस वाली को भी स्टेपलर किया हुआ है यह खोल के यह एक पनी है उसके अंदर खोलके उसे इसमें 10 पीज डाली है और फिर नियुए कमपनी ने खोल के इसे पैक करके एक को दस का पीस बना दिये, गिल लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस है, दस ही बई, कभी-कभी होंडा से भी गलती हो जाती है, अभी हमने एक रील डाली थी, इंस्टाग्राम पे, जिसके अंदर किकी स्प्रिंग थी, होंडा लिवो की, लेक एक बॉक्स को खाली कर लेते हैं, और इसमें से एक ही निकालते हैं, बस, एक इसमें से निकाल लेते हैं, और एक इस वाले बॉक्स में निकाल लेते हैं, दो, और एक कोई और बॉक्स चुन लेते हैं, ऐसे रैंडमली ये वाला, ये हमने, ये तीन क्लच प्लेटों को चेक क सकती है इसके अंदर जो जन्म अब हमें यह पैकिंग में हूंडा की पैकिंग में हैं लेकिन 100 परसंड क्या हुंडा की निकलेगी अगर अगर आप इस चीज़ से स्याहत है तो कून करके जरूर बताना और आपके हीरो की FCC के अंदर जो कलेश्पिलेट उसे भी ले ले लेते हैं तो यहाँ पर इसे भी खुल लेते हैं और ये बॉक्स से बाहर करते हैं या फिर 100% होंडा जैनुवन आप खरीच सकते हो चलिए फटावट से अंबॉक्सिंग करते हैं करते हैं इसकी डिटेल क्या है क्या इसकी प्राइजिंग आट है कि इसकी मॉर्प भात लिए उससे पहले इसके डब्डे पर देख लेथे हैं डिटेल और पार्ट नंबर वगएरा क्या है पार्ट नंबर में यहां पे फसी बी H E SPL 100 ORG लिखा हुआ है और पार्ट नेम है कलच प्लेट MRP है 215 रुपे इंक्लोडिंग होल है यहां पर इस टीकर में इतना कुछ खास है नहीं बस MRP पर देखते हैं 215 रुपे और यहां लिखा हुआ है SPL 100 ORG ORG यानि original हो गया इनकी भासा में 100 यानि 100CC की Splendor और FCC है यहां पर कलच प्लेट लेट है तो बेसिकली यह कलच प्लेट को बाहर निकाल लेते हैं बॉक्स से इस पन्नी से और चेक करते हैं कलच प्लेट की जो quality है वो quality कैसी है तो यहां पर कलच प्लेट है एक दो तीन चार कलच प्लेट है बेसिकली 100CC Splendor में होती है अब इस कलच प्लेट में से एक कलच प्लेट को ले लेते हैं और बारी किसे देखते हैं डिटेल में यहां पर भाई देखेंगे आप कुछ कोडिंग है इधर भी इधर भी और यहां पर भी यहां पर FCC लिखा हुए प्रॉपर पूरा FCC यहां पर 107 कुछ कोडिंग है यहां पर M18 कोई अलग कोडिंग दी हुई है बस इतना खास कुछ है नहीं इसके लेदर को देखेंगे तो लेदर की जो क्वालिटी है वह भी नॉर्मल ही है इतना ज्यादा स्पेसल नहीं है यह कि जैनून लेदर जो है वह बिलकुल इससे मि ही है देख लिए इसका पार्ट नमबर है ट्रिपल टू जीरो वन के थी सी डी वन वन कॉन्टिटी है एक पीस प्रोड़क्ट है डिस्क कलच फ्रिक्शन और यहां पर इसकी मेनुफेक्ट्रिंग है अक्टूबर दोजार तेईज मर्पी है 58 रुपीस इंक्लोडिंग ऑफ चार पीस लगते हैं एक दो तीन और एक और ले लेंगे हम आरे पास व्यसे भी बहुत है चार पीस लगेंगे चार पीस के प्राइज की बात करें तो 232 रुपे चार पीस का प्राइज है और यहां पर इसका 250 रुपे मतलब पंदर अगर आप FCC में लेते हो तो अच्छा FCC की Honda की Gen 1 मिल रही है, आपको brand मिल रहा है, सबसे बड़ी बात, देखो हम सस्ती कलश्टे क्यों यूज करते हैं, मतलब हम FCC क्यों यूज करेंगे, मेरी जगह अगर आप रहोगे, आप सोचोगे FCC यूज करेंगे, तो क्यों, किस condition में, जब आपको सस्ती मिले, जब आपको Gen 1 ही सस् मिल रही है, तो आप FCC यूज करोगे ही, क्यों, सबसे बड़ा options तो यही है, सबसे बड़ी बात यही आजाती है, आप प्लेट की quality चेक करेंगे, मैंने जैसा कि आपको बोला था, कि quality के अंदर आपको कहीं ना कहीं, 19 भी इसका difference मिलेगा ही मिलेगा, प्लेट को बाहर निकाल मिलेगा, Honda के अंदर जितनी भी genuine निकलते हैं, वो hero की हो, मतलब company genuine जितनी भी कलेट होते हैं, 100% OEM packing में, उनके उपर आपको FCC की जगए, FCI लिखावा मिलेगा, यह company की कुछ coding है कि proper आप FCC लिखके नहीं दोगे, और FCC के अंदर जो लोगे, उस पर proper FCC मिलेगा, यह भी पहचा ने सलकी सी ज़्यादा है और इसमें नहीं है, इसकी dark black थोड़ी सी लग रही है, इसका blackness, blackness इसमें बहुत ज़्यादा है, Honda जैनून है, यह जो दोनों कलस्परोड में, जो the difference था वो यह है, हमारा यह है 100% Honda की जैनून, और यह है हमारी FCI की कलस्परेट बिल्कुल सेम है, अगर size better करें तो यहाँ पर तीनों को रख देंगे, हम चारों को मिला देते हैं ना, तो देख लिजिए, आप पहचान नहीं सकते कि किस में क्या difference है, देख पार है, कोई difference नहीं है, विल्कुल डिट्टो सेम है, तो भाईयो यह थी हमारी एक वीडियो, जो 100% जैनून का 19-20 का difference हो, लेकिन size में और देखने में और fitting में कोई भी फर्क नहीं है, प्रॉपर फिटिंग है, अच्छा, मैंने आपको Honda की packing से निकाल के दिखाईए कलेश प्लेटे, और एक दिखाईए, FCC की कलेश प्लेट, 100cc स्प्लेंडर की, अच्छा, यह स्प्लेंडर की है, आप हुंडा साइन, 100cc की, तो उसके अंदर यह वाली कलेश प्लेटे आती है, इसका पार्ट नमबर वगेरा मैंने आपको दिखाया है, पार्ट नमबर इसका दुबारा से बता देता हूं, एक बार, 22201K3CD11, तो भाई, यह 100cc की हुंडा साइन है, तो इसके अंदर आपको जो क बना के दीजाए, जो लोग स्प्लेंडर के अंदर, अप स्प्लेंडर की कलेश प्लेट अगर आप खरीतते हो, हीरो जैनल, तो 400 कुछ रुपे की कलेश प्लेट है, हीरो की जैनल, 400 रुपे से भी उपर है, स्प्लेंडर की हीरो में अगर आप खरीतते हो, लेकिन अगर आप Honda में वही color plate खरीते हो तो आपको एक तो quality जैपनिश technology है quality तो भूल ही जाओ कि quality में कोई compromise होगा अगर आप Honda में लेते हो और इस TreatPlate को आप अपनी Hero की Splendor बाइक में आलोगे तो मुझे नहीं लगता कि कही बी कोई भी Difference आएगा Splendor की brightness प्लेट को लेके कि आप Splendor की डालो और Honda की डालो तो आपको लगेगा कि अगर आप डाल रहे हो अभी तक इसे डाल रहे हो तो मुझे लगता है कि आपको यह छोड़ करना यह डालने चाहिए क्योंकि इसी प्राइज में आपको FCC के प्राइज में आपको 100% जैन्वन टेकनोलोजी मिल जी है Honda की Technology, Japan की Technology है और सस्ती भी है बहुत सबसे ज़्यादा जो main reason है इस वीडो को बनाने का वो ये है कि इतनी सस्ती कलेश प्लेट मैंने आज तक किसी भी बाई की नहीं देखी जितनी सस्ती कलेश प्लेट ये है 58 रुपीज की एक कलेश प्लेट 58 रुपे की अगर 4 पीस लेते हो तो आपको मतलब अगर 240 रुपे में भी अगर ये 4 कलेश प्लेट है पढ़ रही है तो बहुत ज़्यादा मतलब 232 रुपे की कलेश प्लेट पढ़ रही है चार हो आपको बहुत ही ज़्यादा सस्ती है subscribe करना मत भूलना बागी वीडियो को like करना मत भूलना तो मिलते हैं किसी और दिन किसी और नई unboxing में तब ते क्लें गुड़ बाई